बोलिये शेरी प्रान नात प्यारी कीज़, सत्गुरु महराजी कीज़, पन्ना धामी कीज़, सब सुन्दर साथी कीज़ पनामजी सुन्दर साजी, आप सब इस सुन्दर साजी के धाम हिर्दे में विराजे, शेराज शामाजी के चर्णों में शर्ष्या कमाद सुन्दर साजी आप शे राजी शामा जी की मेल से अभी हमारी शोबा चल रही है शे रंग महल की उत्तर दिशा और अब बढ़ना है पुखराज की ओर तो उत्तर दिशा के उन वनों की सुन्दर शोबा को एक पर फिर से रिवाईश करते हैं कुछ कोशन भी लेगे और कुछ नए परदर्शन बने है धनी की मेल से वो भी तो सबसे पहले रंग महल की उत्तर दिशा में आ जाएं और बढ़ोवन में 41 व्रिक्षों की 41 हारे उचे अतंत व्रिक्ष उनकी महराबों में हिंडोले और जमीन से हम भूमबर उचाई पर जूल रहे हैं और कैसे पशु पख्षी मुख उठाकर उपर की और देखते हैं छोटे पख्षु पख्षी जो छज्जे हैं उस लेवल में आके छज्जों पर और पख्षी उपर से देखे अब सुन्दर साथ जी हम यहाँ पर हैं बड़ोवन में हैं तो बड़ोवन की उन सुन्दर शोबा 41 विक्षों की 40 आरे 40 की 40 सारा खाड़े हिंडोलो की शोबा अब यहाँ है तो रंग मेल की तरफ लाग्चव उत्रा और पश्चिम तरफ देखो बड़ोवन है लेकिन इस बड़ोवन में नहरे चबच्चे आए हैं पांच भूंग छटी चानी उत्तर दीशा में मदूवन भूम दर भूम इस मदूवन की 500 भूम पूरव दीशा में हमने देखा था कि इस वन के सन्मुक तीन वन आते हुए ताड़वन, खील का मूल और मदूवन तो अब सुन्दर साथ जी यहां खड़े होके हम शोभा ने रखते हैं खुद को मैसूस करें कि हम बड़ोवन में हैं उन अखाडों में हैं या उन हिंडोलों में हैं तो धाम की तरफ देखते हैं तो अपने को क्या-क्या नज़र आता है आजी सुन्दर साथ जी बड़ोवन की उन सुन्दर महरावी द्वारों में और रंग महल के मंदिरों की और देख रहे हैं, तो अपने को कितनी भोमी, क्या क्या शोबा नजर आ रहे हैं। अजी, चित्रा? पराम जी, यदि हम ये बड़ोवन के अखाडों में खड़ें, पशुपक्षियों संग खेल रहे हैं, तो रंग महल की तरफ देखेंगे, तो लाल चबूत्रे की शोबा आएगी, तीस मंदिर का ऐसे चोड़ाई में, और लंबाई में दिखाई देगा हमें वायवे कौन से श होगे, इनका शान नेट नहीं चल रहा, आशीरी, तीस मेरा भी बीच में नेट भीक हो गया था, मुझे पता नहीं चला, चित्रा ने क्या बताया, चित्रा ने बताया कि हम रंग महल के और देखते हैं, तो लाल चबूत्रे की शोबा नंबाई चोड़ाई, और क्या दिखा अरे के फिर और धक्षिन की तरफ, नौ भौन तक, दस्मी चांदनी का छज़े तक, पूरी रंग महल के मंदिरों की, बारासों मंदिरों की सुंदर शुभा दिखाई देती है, जिसमें हम देखते हैं कि पहली भूमिका में, जो हमारे मंदिर आया, उनमें जरोखे नहीं है तेन तेन द्वारा और बागी सब में सुंदर जरोखों की ही शुभा दिखाई देती है, और दस्मी चांदनी के छज़े तक, छज़े तक, छट्रे मंदर पूरा, आज़ी सोलिया, प्रिणा जी, दीदी हमें ये सोलहास का जो हमारा चहबच्चा है, वो भी दिखाई देग अभी सिर्फ रंग मेल की तरफ का बार, सिर्फ इस तरफ देखो, रंग मेल की तरफ देखो, जी, लाल चबुत्रा दिखाई देगा, धाम रोंस दिखाई देगी हमें, और उस पर चलती भी सक्यां दिखाई देरी हैं, राज शामाजी बैठे हैं, सिंघासन लगे हमें, कु जाली द्वार जरोखे उपरा उपर पहली भोम में नहीं है लेकिन उपर उपर जरोखे आते हैं आठभी भोम तक सोरी हाली थीद T Water जाली द्वार समझ में आया कि जाली द्वार जरों के पहली भूम में नहीं है उपर उपर है अग्दम से उसको उस पे ले गई जाली द्वार पे प्रणाम दीदी दीदी जो चालीस हांस का चबूत्रा आया है उस चबूत्रे के हांस के मद्य में एक मंदीर का लंबा चौड़ा चांदा है उससे उतरती भी भूमभर की सीड़िया नीचे दिखेंगे और नीचे नूर में अखाडों में रेतियां भी दिखेंगी खड़े होके वहां से देखेंगे तो प्रणाम जी जी जहां पे हांस के मद्य से सीड़िया उतरी है भूमबर दो हांस के मद्य से उसके बैक साइड में रंग महल में गुर्ज की शोभा भी आई है यहां ताडवन में आती है यहां हास के मद्य में है यहां पे रिक्षो के सामने गुर जाता है फरक है यहां पर देखेंगे ना लाल्चा पुत्रे में तो हास के मद्य भाग में है और गुर जाते है जहां हास मिलते हैं यहां देखेंगे ना पन ताडवन में यहां जो के सामने सीड़ी आए यहांस के मद्देबार तो इस तरह से अजी अल्टी जो बड़ोवन में जूले आए हैं जूले नीचे आए हैं बड़े सुंदर उन्में भर की उचाई से हम बैठ सकते हैं और एक सो तीन मतलब हाथ की उचाई पर हम जाके बैठेंगे और जो रंग वहां पर एलाल चबूत्रे पर जो सक्या बैठी होगी उनसे भी जाकर टाली भी बजाएंगे जूलते जीनते के सक्या आज़ी कहांगे सुक्षांटे आज़ी सुक्षांटे यह सबने तो बहुत अच्छा बढ़न करती है मैं भी थोड़ा से ही ध्यान रहें सब्सक्राइब करते हैं जिसमें कि हम बहुत जूले लग सकते हैं और वह तीन सो मंदिर का तारबन वह वह क्या करते हैं वह तीन सो मंदिर का वह आया है चौरस चगुत्रा और उसमें हम सब बैठके और पशु पक्षियों की शोबा को हम बड़े आदर देख सकते हैं तारों के और एक ताली लिसाने उसके उपर बनी हुए है जूले बने हुए है हाँ जी शाथी है शाथी दिदी प्रणाम जी दिदी दिदी बिरिख्चों में हाँ सांस पर इन चाजे निकले हैं दिदी ब्रवन के व्रिख्ष और रंगमेल की तरफ की शोबा ये वर्णन हो गया भी आगे कोशन पूस्ती है है न तो सुन्दर साथ जी हम लाल चोगुत्री की सामने आए इन एक तालीस व्रिख्षों की तालीस हारों में खड़े हैं तली रेती है उचे अतनत व्रिख्ष है इनकी एक ही भूम में रंगमेल की दस भूमें समा गई रंगमेल की ओर देखते हैं तो लाल चोगुत्रा अपनी संफून शोबास साइथ हास हास पे गेलम सिंगासन कोर्सियां हास के मद्धे भाग में उतरती सीरियां और भूम दर भूम शिररंग महल की बहारी हाल मंदरों की शोबाः और पहली भूमिका में अपने को तीन-तीन द्वारों की शोभा और नवी भून के जो बढ़ती छज्जी हैं उनकी किनार पे जो थंब हैं वो सब अपने को दिखाई दे रहा है तो अज सुबे चिंतन करते हैं ये भी लगा कि नवी भून दूर दर्शी का यहां धनी दूर-दूर के नजारे दिखाते हैं लेकिन यहां तो आकि चान्नी ने कवर कर लिया तो पहले तो यह सोचने में आया कि वो इतने बड़-ड़े महराभी द्वारें सामने से तो यहां के पुखराज के नजारे फिर वो चपई ध्यान आई कि जहां तक हम देखना चाहते हैं तो वहां तक जैसे हम चान्नी के उपर खड़े रंगमहल की तो तले तक देखना चाहते हैं तो अपने को सब दिखाई देगा अब रंगमहल की उत्तर दिशा में हैं और धनी का मन है कि मैं अपनी रोहों को पुखराज दिखाओ, पूरन शोबर साइब, तो उस समेश सब को जैसे पारदर्शी होता हुआ, उन विख्षों की महराबूं में से, डालियों में से भी अपने को पुखराज सब्वूर नजर आता हुआ, तो ये तो ही रंग महल की तरफ की शोबा, अब हम जब यहाँ खड़े हैं, इसको हम पूरा माने, इसको पश्षिन, ये दक्षिन और ये उत्तर, तो इस कोने पर हम देख रहे हैं, चैबच्ची की सुन्दर शोबारी है, ये ना वाइव कोने की चैबच्ची की शोबा, तो सुन्दर साजी इस चैबच्ची में किन-किन वनों की शाया है, एक मोटा विस्तार की किन-किन वनों की शाया आई है, वाइव कोने की चैबच्ची कार, इस पिक्चर में भी दिखाई दे रहा होगा, कॉसंते दे, परणाम जीदी, परणाम जीदी, इसका एक हांस तो हमारा रंग महल से मिलावा होगा, उसके बाद के जो है, हमारा फूल बाग आया हुए, एक बाग में फूल बाग आया हुए, जिनकी दो चत्री मंडल आया हुए, एक बूम उपर चड़के, फिर उनने चत्री मंडल डाला जल चबूत्रे तक, उसके बूम जो है, आदे में वहाँ से अर आगदे तक, जो हमारे बड़ो बन के जो आये हैं, व्रिक्ष पांच बूम के, उनका चत्री मंडल आएगा, उसके बाद चार चत्री मंडल उपर आजाएंगे, उसके बाद जो हमारे, जो 105 मंदिर की जगा बचेगी, उसमें बड़ो बन के जो दस बूम के व्रिक्ष आये हैं, उनका चत्री मंडल आएगा, जो की दस चाननी से इसके उपर चाया डालेगा, इस परकार से इसपर तीन वनों की चाया आएगे, एक फूल भाग की, जिसके जो चत्री मंडल, और उसके बाद आदे में बड़ो बन की, जिनके चार चत्री मंडल, और उसके बाद जो है, तीन व्रिक्ष आएगा, जो बड़ोवन के दस भूम के उनका एक शत्री मंदर आएगा अब सुन्दर साथ जी हम पश्चिम तरफ के शोबा देख रहे हैं बड़ोवन के पश्चिम तरफ तो यहाँ पर भी बड़ोवन है लेकिन इस बड़ोवन में नहरे चवच्चों की शोबा आई है बड़ोवन की चोकी की तरह और भूम दर भूम इनकी पांच भूमे है तो सुन्दर साथ जी यह शोबा फील करें कि हम खड़े हैं जहाँ पर हमारी चट्री दस भूमों तरह है और सामने भूम दर भूम बड़ोवन की वो शोबा अपने को कैसे नज़र आईगी यह जो बड़ोवन आया है पांच भूम छटी चानली का इसकी शोबा कैसे नज़र आएगी अजी जैसर दीजी एक सो पांच मंदीर की दूरी पर पांच व्रिक्ष आएंगे यह बड़ोवन के जो व्रिक्ष हैं यह और चारो और नहरे चह बच्चों की एक व्रिक्ष के बीच में चारो और नहरो और चह बच्चों की सोभा आएगी और यह दो व्रिक्ष पचास-पचास मंदीर की तरफ अपनी जिन्ती माराजे ने ने दी बस बट people की चोकी की तरह चारप नहरे 4 कोन मी चवच्चे 100 या 700 मंदिर का हिसाब हो सकता है तो गिंती अपने कर न को लगा अपने बशें थे था ना 700 700 की दूरी में आया है तो यहां सामने का वर्णन है यहां का जो वर्णन है यहां के वर्णन में इतना ही है इक शोबा यहां दिखाना आपको खड़े हो आपकी छत्य दस पूंपर और सामने आपको भूम दर भूम पांच पूंपर नज़र आ रही है आपके इन व्रिक्षों के साथ पांच पूंपर बिलती हुई और उनके कठेड़े लगते हुई यह व्रिक्ष का तना तु सीदा द अब उस तनी के साथ आ कि इनकी व्रिक्षों की छत्री बंडल में तो उसके पश्चिन साइड पर हमें चारों एक व्रिक्ष के चारों तर चाह बच्चे नहरे और नहरे नजर आएंगी उनमें चाह बच्चे भी होंगे और भूम दर भूम इनका जो चत्री मंडल पढ़ता जाएगा और जिसका मिलान बड़ो वनके व्रिक्ष से भी हुआ होगा और पांच भूम के बाद कैसे उसकी जो पांच भूम छटी चाननी भी अपने को नजर आती हुए खुले आस्मान तले वहां पश्चुक अक्षियों का मिलावा केंता हुआ और इनका मिलान पूरा होगा 40 मैंना जो 41 व्रिक्षा है उसे सब से होगा मिलान इसका होना चाहिए क्यों कि पक्ष्चिम तरह बताया तो पूरे वहुझा होना है तो इसमें वर्ट पीपल की चौकी में जैसे रिक्षो की महराबों में हिंडोले भी होंगे के देदी हैं हिंडोले भी होंगे हिंडोले आगे-आगे सब जगे आए है मदुवन महावन इसकी जैसी शोबह है न ऐसी मदुवन महावन की शोबह है इसे अभी अपने वर्णन किया ऐसी मदुवन की ऐसी मावन क्योंकि भोमें जादा हो जाएगी अब रंगमहर की उत्तर दिशा में अपने को मदुवन दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर अपने को बड़ोवन की चट के अंदर-अंदर मदुवन की कितनी भोमें नज़र आएगी सुन्दर साजी विचार कीजी कितनी भोमें नज़र आएगी सोनिया प्रिणाम जी दीदी दस भोम दिखाई देंगी न दस भोम और यह शोबा देखो आमने सामने बराबर पहली भोम धाम की चब उतरे के बराबर उपरा उपर इधर नगो के मंदिर एक तरफ फूलों के मंदिर और दीदी जैसे इसमें हमारी ताडवन में है न जैसे भोम दर भोम हमारी तो उस तरह की शोबा उधर बनती होगी न उसी तरह की कठेड़े लगते हुए यहां पर जैसे यहां दांगेमेल में कठेड़े लग रहे हैं अपने भोम दर भोम ठीक है यहां पर फूलों के कठेड़े और दीदी एक चीज और बताए कि जैसे हमारा बड़ोन है हमारा भी जो हमारा पस्चिम तरफ हम बात कर रहे थे न आप पूछ रही थी क्वेशन तो पहली भोम में जैसे रेती हो गई चब उत्रे हो गई चारो तरफ सीड़ियां उतरती हुई हो गई कठेड़े लगे वे हो गई फिर हम जब दूसरी भोम में जाते है तो वहाँ पर रिक्ष का तरना दिखाई देता है रिक्ष का तरना नज़र आएगा चब उत्रे का वढ़ना नहीं है वहाँ नहीं है तो सुन्दर साजे अपन यहाँ पर खड़े रंग महल की तरफ देखे तो नगों के मन दे उत्तर दिशा में मदुवन की तरफ देखे तो फूलों के पश्यम तरफ भी फूलों के लेकिन पांच भोम के अब यहाँ पर देखो तीन तरीकी शोभा मिल रही है पूरव दिशा में ताडवन खेल का मूल और मदुवन तीन वन मिल रहे हैं अपने को फूरव दिशा में तो ताडव की शोभा अपने को कैसी नजनाएगी अजी नरेशी परणाम जी परणाम जी इस साइड की अभी सिर्फ ताडव की उससे पहले एक शोभा ना उदर तीर आ गई जब हम इदर खड़े हैं बड़ो वन में तो लाच बूतरे की तरफ जब देखते हैं मंत्रों की तरफ तो 40 हास का तो पताया लगला गिलम बीची नजनाएगी कठेडा भी नजनाएगी कठेडा भी आगी आगी कठेडा रहे गया था क्योंकि चांदे के साथ सीडियां तो उतर रहे हैं इस साइड हम देखेंगे तो पहले तो फर्स्ट नेर को ताड़ बन भी जो हमें उपर से दस भूम से जूले लटिकते नजनाएगे और फिर गोमदर भूम भी हमें फूलों के महल नजनाएगे और उनमें भी सुन्दर जूले नजनाएगे जो की चार तरफ से हम अब चार तालिके जो की चोक बनेंगे चोटे चोटे वह भी हमें नजनाएगे और वही मतलब जो अगर हम पूरा ताड़वां देखते हैं हर एक बगीचे तो दूसरे बगीचे के मध्धे में से पूल के जो उपर से एक महराब बनके जूला बनेगा और चार तरफ से ऐसे बनके बीच में जो चाह बच्चा है बनेगा जा नहरे कटेंगी वहां पे चार तालिके डोने पड़े और एक दूसरी शुबह और भी है कि वही जो इस तरह से अगर हम ताड़वां में जो बीच वाले व रिक्षब बनेगे और और क्या था उनमें हाँ चोक बनेंगे सुन्दर सुन्दर और बाकी जो कर्णर वाले तो सारे ताड़ बन के हों दस भूम उचे गए और इनका मिलान बिलकुल अपना हो गया बड़ो बन से जो दस भूम उपर गया इनका मिलान और एक शुबह और र वर्षब नहर पे जो लाज मुटर से सीडियों कर रहे हैं जाड़े बाता हारे हैं और उससे अंदर भूम दर भूम उनत्तिस व्रक्षों की उनत्तिस आ रहे हैं एक शुबह जो काफी मर्ला स्पेशल है यहां कि वह स्पेशल है वो तो एक ही बौम मतलब दस बौम के बराबर यह एक बौम आई है जो हमारे ताड की व्रक्ष है उनमें बड़े हिंडोले जो लोगे में उनकी बात कर रहे हैं नहीं उनका वड़न तो हो गया ना जेसर हां जी दीदी मेरे नेट गड़बर हो रहे तो सुन नहीं पाई क्य सुन्दर साथ जी यह जो नहर आई है आउटर एरिया में है ना यह देखो एक नक्षा और दिखाती हो में यह देखो यह जो नहर आती है घेर कर अब अपन जासे मालो लिबोई में हैं हम बड़ो वन में हैं मत इसकी चारो दिशों में कहीं पर भी है या तो हम पहली भूम से जा सकते हैं या पूरा चान्नी पर चड़के फिर आ सकते हैं मत एक रखो पा चारो तरफ से नहर की बाउंडरी वाल है अभी तक क्या होता है कि एक वन से दूसरे वन में जाना है तो अपन पांच विचों थी किसी भी भूम से दूसरे वन में जा सकते हैं इसमें ऐसा नहीं है क्योंकि नहर के दोनों तरफ रिक्षाएं हैं और जिनकी दालियां सीधा जाकि चान्मी पर मिलान करती हैं अब मालो इस भूम में आना है तो इदर से नहीं आ सकते ऐसे तो पक्षी मार्ग से तो आई सकते हैं कि पक्षी पे सुख पालों की लेकिन अगर अगर अपन पुल की बात करें या इन विक्षों से बात करें या तो चान्मी से क्या फिर फुलो सी इदर की तो होगे उदर पश्चिम साइड में वो दो मंदिर का चज्जा भी तो आएगा हाँ उसमें बड़वन का बड़वन का इसका चज्जा जो हम उपर से शुबा देख रहे थे लगेगा दौनुद में भारी हार वाले विरिक्ष कहते हैं इन्होंने भौम दर भौम इन चोटे विक्षों से मिलाण किया है और उस मिलान में दे हिंडोले हिंडोले तू कैसे कितनी प्यारी शोबा यहाँ पर हर तरफ अफ इसमें आजो केल के मूल में दीदी वो आपने अभी छज्जो का बताया ना उधर वो मेरे को थोड़ा क्लियर नहीं हुआ अच्छा हाँ यह जो अपने एक तालिस रिक्ष है ना इनका पश्चिम तरफ दसी चान्वी पर जब इनका मिलान होता है ना एक मिलान तब यह दो मंदिर का चज्जा निकालते हैं तो यह चज्जा क्योंकि यह बिल्कु पिठोर से लगे वी रिक्ष होते हैं तो यह जाकी जल्चवुत्रे पर चाया करता है पते हैं यह दो मंदिर का पूरा चज्जा मैं निकाल के दिखती हूँ हलाएक यह चाहँ उस पोजिशन पर नहीं है कि उस च्ग्रमंडल हो जाए लेकिन जैसे यहां से छज्जा निकला दो मंदिर का, तो यही छज्जा जाके जल्चब उतने पर छाया कर देता है, इवर मैं कलर रूसा करती हूं, यह देखो, यह दो मंदिर का यहां से छज्जा निकलता है, और वही छज्जे से अपने 16 हांच चया बच्चे पर 6 मंदर आ पूरी तालिस विक्ष तक सत्रवे हां से जो विक्ष उपर जा रहे हैं उनका वो शज्जा निकल रहा सिर्फ जो पर रही है दस पूम पराबर उससे छज्जा निकला पूर एक तालिस विक्षों का क्योंकि आप यह देखो अगर आप यहां खड़े हो बढ़ोवन की चादनी पर और बढ़ोवन की तरफ दस पूप लाल-चब उत्रे वाले बढ़ोवन की तरफ देख रहे हो तो आधी दूरी तक चज्जा हो और आधी दूरी तक नहीं हो तो सिमिलर्टी नहीं होगी ना तो पहले चाली स्विक्षों की बराबर चज्जा निकलते हैं फिर उपर उपर सत्री भूम से उपर जा रहे हैं उनके शज्जे निकल रहे पर यह चज्जा पूरा निकला ह। कि हैंजी सोनिया कुछ कह रहे हो हां जी दिदी मैं पूछना चाहरी थी दिदी कि महां पर फिर छज्जा गुलाई लिए होगा ना चैबच्चे के ऊपर अगर है तो हास हास में अलग इस तरह से बनावागा कैसे आज जब अपना ये व्रिक्ष जाते है ना पिरकूँ साथ लगते लगते कुछ हट तक वो हलक ये अपने को यहां नजर आती है वहां उत्ति इशा की तरफ ही उसके पहल होएंगे उसके बाद वह पहल पश्चिम के और मुड़ते हैं जी जी तो तीन व्रिक्ष विल्कुल बराबर पिठोर के साथ लगे हो हैं वो दो मंदिर निकालेंगे तो लगबत जल चमुते तक च ऐसे अपना हुग्या ताडवन की शोभा हो गई अब केल का मुड़ तो केल के मुल में सबसे पहले कौन से पांच पेड़ हैं जो केल के मुल में से निकल रहे हैं जिन पedarळों ने पूरे परमधाम किया परिक्रमा करनी है वो कौन से नमबर के पांच प्रेड हैं आजी सुन देदी पर नाम जी देदी पर नाम जी नाम जी बड़ोवन के पाँच प्रक्षा न वहीं वह केल के मूल में से आया न कौन कौन से नंबर के हैं कि यह मुझे निज़ान कौन से नंबर के हां जी कोई बाती बड़ोवन के निकलेंगे आहां मितलेशी पर नाम जी बड़ोवन के भी कहलाते हैं और किसके कहलाते हैं यह बड़ोवन के भी हुए और किसके हुए मारा अशिज ने बताया था न परसो अपने वर्ड़न किया था यह एक और शोभा के भी हैं बड़ोवन के तो हैं लेकिन यह और भी किसी शोभा के हुए ना मैं से आंटी अंटी अनम्यूट हो जो करते हैं ना के ल के बूक्ष्ण करते हैं ताहिरडैं करते हैं यह बड़ोवन के होम 이 है एक जोगे और जवाब देता है सुन्दर साजी कोई परिक्षा नहीं है अपने रिवाइच कर रहे हैं अजी आशी दिए तुम्हेरा पहले का है बड़ोवन में तो है या केल के मूल में आ गया अच्छा मधुवन में मधुवन में भी है ये पेड क्या है ये बड़ोवन मे वैसे आठ मंदिर का डिस्टंस रह जाता है हां उसके बार रह जाता है तो इवन दन भी इसको मधुमन का मधुवन कहीं कहते हैं सुन्दर हैना इसका बातों ने दिल में एक पल की लिए था पांच पेर तो पांच शक्ति पांच सरू पांच नियामतों कि अपने उस दिन ब अब सुन्दर साची एक मोटा विस्तार लेते हैं क्योंकि अब गिंती में ने अपने को केल के मुलकी शोभा देखने हैं तो पहली दो भूम में कैसी शोभा नजराएकी हम बड़ो वन में ही खड़े हैं पहली दो भूम में कैसी शोभा नजराएकी और उपर उपर आठ जी जेसन उनमें जूले आएंगे और जो पांच बड़ोवन के व्रिक्ष की महरावे बनेंगी उनमें भी हिंडोले और जूलो की सोभा आएगी दो भूम में ये सोभा रहेगी और उपर के आट भूम में सिर्फ बड़ोवन के व्रिक्षो की महरावे बनेंगी और उनमे हिंडोलों की सोवाई इसमें थोड़ा सा कलेक्षिन बस कि जैसल ये जो अपने है ना दो दो मंदिर के अंदर पर केल के पेर तो जैसे साथ बन में हिंडोले नहीं आए तो इन केल की पेर्डों में हिंडोले नहीं है यहाँ पर विठिक मद् ens terrifying मेराब में बड़ोवन का ही डोलाएगा तो यहां पर अपने को दो भूम तक एक्टम से सगन शोबा नज़र आ रही है ना चोट-छोटे विद्वाद और एक्टम से बड़े महराबी द्वाद के उपरा उपर देखो और यह सब अपने को बड़ोवन में से दिखाई दे रहा यहां केल के जो चार विक्षो में महराब यह दो दिखाई है न तो अपने पार चार महराबे नि burada रहे हूं के जो दो-दो मंदिर के उसमें विक्षे आया हैं केल के वह उनके में हिंडोले नहीं है उन्हें इन्हें में बड़ोवन में यह देखो उनमें हिंडोले नहीं है वो ऐसे अर्जर्स हो जाएंगे कि बीच के चोक में जो बीच का मेरा भी द्वार होगा उसमें जाके वो हिंडोलाएगा क्योंकि इसको अपन साथवन से लेए केल का जो मूल है उसको साथवन में तो साथवन में हिंडोले नहीं है सुन्दर साथ जी ऐसी सगंता अपने को नजर आएगी और सुन्दर साथ जी कोई शोवाई यार आ रही है चित्रा जी इसमें नहरे वाँ चैबच्चे नहीं है जैसे हम ताड़वन की तरफ में आ रहें तो हम रोच के साथ जैसे हमारा अगला कदम वो उसकी रेती पर होगा और नहर की रो preach नहीं है यह पर नहर की रोच्चे नहरे शेबच्ची यहां पर नहीं है और कमर वरू चए है हाई जी नरेशी केल के मुल्की जो लास्ट रो रहा था ओपरी नज्डिक में जडर आएगा नाश्त मतलब के बाद आएगी ना उप पहली वाली आ रही है थोड़ी 120-122 पिलकुल मतलब बड़ोवन और इसमें फरक ही नहीं वही बड़ोवन हो गया वही केल के मूल के हो गया अबी ने केल के मूल की जो हम लाश्ट वाली हार है ना मतलब जो फिफ्टी एक मंदिर के बा लेकिन अपनी पहली हार तो इसी किनार पर ही शुरू हो गई होगी ना जी मैं यह कहना हूँ तो डूर्स केल वन की तरफ हम चब चलेंगे तो जो लास्ट केल वन की जो मानी जाएगी वो फिफ्टी एट मंदर के बाद ही आ जाएगी हाँ वो पी पूर इसी जल्दी के जल्द कि यह तो समझाएगी यह भी बिलकुल नजदीक है और जब हम इदर की तरफ चलेंगे तो पहले तो एक सो बीस मंदिर में फिर एक सो बाइस में और यह फिफ्टी एट के बार एक दम यह आदे डिस्टेंस के बार यह और बाकी वह वाला वरिक्स तो है यह इस जगे वो बन चैंटर में आ रहा है फिर उसके बाद यह आगे फिर इदर ही आएगा इसकी नायर के किना तब ही शोबह अच्छी लेगा अब सुंदर साची मधुवन की शोबह उसी बड़ोवन में खड़े हैं कित्ती भूमें नज़र आ रही है मधुवन की भी अंजी अंटी अंटी ने हाथ खड़ा किया हुआ फिर कहेंगे हाथ तक गया मेरा अंजी अंटी कोलो नहीं मालिंग चल्दा आंको आशे जी अवाश नहीं आड़ी आपकी प्रणाम जी दी दी जो बड़ो इसकी मधुवन की जो पस्चिम की तरफ आएंगी वो तो दस भूम तक के आएंगे वरक्ष और जो आगे जमना जी की तरफ चलेंगे वो पांच भूम की और उत्तर और यहां से आप देख रहे हो तो आपको इसकी भूम दर भूम किती भूमे नजर आए इस चत्री मंदल के तले और इसकी शोबा रह रही है अपने यहां भी स्किप करी है यहां पे भी स्किप करी है कौन सी शोबा है लुद्धि वो जो त्यातिस वे नमपर कव रख्ष है निधर भी जवाब हो गई थी वो तो हो गया वो सकता वर्णन हो भी ग्या ओ तो मुझे याद नहीं आरा लगना तो पांसो बहुम की ने दर आते हैं लेकिन पहली भूम में नहरे चावच्चे हैं उपरा वागे कठेले हैं तो अपने को यहाँ पर बढ़ोवन में है तो भूम दर भूम छज्जे नजर आते हुए फूलों के तो ने कितना प्यारा समा है हम इस जगह हैं एक तरफ रंग में है एक तरफ मदूवन और पीछ पांच बढ़ और उपर कुली चांदारी कि चारू तरफ अख़डों की अपन बात करते हैं हमीशा यह चारू-तरफ की शोबह में हमेंको लगता है कम भी देखते हैं को same पर धर अगर उदर देखते हैं सब्सक्राइब थर 10 भूम थे शोभग बड़वन की निदर आएगी और भृषнова की में मिदी सुपान्सों मुए गए हैं कि दॉरम न कि पूरम में क्या आता है झाल उसक्त बूराधन नमद हूँ के पूरम में अभी बता दिया वैसे शक्रम पर फिर भी मदून कि पूरा में जो मदुभान यमिना जी के विल्कुल के सामने आया उसकी कितनी भूमन है ये दसी आएगे पांध, यहां पर महाँवन भी पांध भूम छटी चानी क्योंगे केलपूल के साथ मिलान करना है तो हम आपने आज पूरा किया, एक कोश्चन अपनी सोनिया का है कि हम ताडवन में हैं यसी यह ताडवन में है और यहां का चैवच्चे पर खड़े हैं इस चैवच्चे पर तो अपने को क्या-क्या नजर आ रहा है इस चया बच्चे पर खड़े हैं तो अपने को चारों तरफ नजर गुमाएं एक एक सुन्दर साजी एक इक बताते जाएं क्या क्या नजर आ रहा है हां जी अस्तर सबसे पहले आब बताओ इस तरफ लिबोई की शोगा हां जी कुसुम दिदी हम दिदी हम इसके दक्षिन में यानि रंग मेल की तरफ देखेंगे तो हमें सारा रंग मेल के भूम दरवाजे खिड़कियां और जो जाली द्वार सब नजर आएंगे और वो भी नजर आएगा गुर्ज भी नजर आएग गुर्ज भी वो 16 पहल का चया बच्चा भी नजर आएगा कडोकली भी नजर आएगी और तो कि यहां पर सुंदर साजी यह जो नहर है ना इसकी च्छत आई यह दो भूम उची तो जब यहां हम खड़े हैं तो पूरा व्यू सामने का दस भूम तक का नजर आता हो और उसक के उपर जो दस भूम पे वो जल डला हमारा चंद्रवा के दो यह मिलान यह चत के दो वह दर आएगी और बीच में जो भूम दर भूम जो आया विरिक शायर में हिंडोले आए वो सब नजर आएगे नजर आएगे अब इधर देखते हैं तो अपने को क्या नजर आता है चि है तो उधर देखते हैं तो उपर से अब बता दो एक बर वापी सिय भी दोरा दो नहीं वो ठीक है रंग महल का हो गया हो बहुत अच्छी से एक्स्प्लेइन कर दिया तो समांजी में अगर हम यहां से यहां खाड़े हैं इस चे बच्चे पर हांजी और सामने की तरफ इसे शोभा बनेगी और उनमें लगे हुए हिंडोले नजर आएंगे और फिर एक हिंडोला सबसे उपर से नीचे आता हुआ दस भूम से आता हुआ नजर आएगा जो सोल में विरिक्ष की महराब में बनेगा और बाकी इस तरफ और शोभा क्या होगी इस तरफ केल का मूल अजर आएगा और फिर अगर हम पूरव की तरफ देखते हैं तो हमें केल के वन की तरफ जो रॉंस चारी होगी ना दो मंदिर की बड़ी वली सेंटर में वहीं चेह बच्चे के साथ ही लगती मतलब कोने वांडे अगर चेह बच्चे के पास खड़े हैं तो वो नगन तरफ एकदम दो मंदिर की बहुत बड़ी जगा होगी इस तरफ को लेकर आएगी हमें यह लिगोई और खेल वन के बीच में तो आँटी मेरा एक मधुवन को लेकर क्वेस्चन है मधुवन के जो वरिक्षे हैं यह कितने कितने डिस्टेंस पर है देखो पहली हार जो आई है ना उसमें आठ मंदी तो केल के मुलने लिए है एक सो बीस एक सो बीस मंदिर तक तीन हारे आगे इसको यहां से देखते है अनि यह वाले ने यह केल मधुवन के हां मधुवन का ही वता रही हूं यह देखो एक पर नक्षा निकाल दू वह वाला जिसमें रॉकर रखा है दीदी एक और बोलो अबादरी में अहां बोलो की जो भूंदर्भूं थज्जे है अपना जात के पशुबक्षे वाले वह भी नज़र आईगी एक उचित्रा यह अपना यह वाला जो पेड़ है यह पेड़ और यह पेड़ और यह तीन पेड़ मधुवन के कहलाए गए यह तीन इनमें आठ मंदर की जगे तो केल की हद में है पर यह 120 मंदर मधुवन में भी काउंट होते हैं और यह भी 120 मंदर अब इसके बाद दो जो पेड़ और आते ह एएहली हार में तो ऐसा ही साब है, दूसरी हार में जब आपना आते हैं, तो ऐसे तो शॉभा बिल्कुल ऐसे ही है, 1200- legion 52 ये बिल्कुल इससे 2012 का द्जेब लिकिन अब विंक्ष से व्रिक्ष का अंतर 125 में पांचों विक्षों में, मतद्ए इस में और चार्व रिक्ष जो ओर आया है उन सब में अब 125 मंदर का डिफ्रेंस ऐसे व्रिक्ष से व्रिक्ष ने और फिर इनके बीच में और व्रिक्ष भी हैं नहीं इन में और व्रिक्ष नहीं है और यह वो वाले हैं जिनके आसपास नहरी चाह बच्चे बनते हैं जो बट पीपल की जयसे बनते हैं इस तरफ से एक एक चोक ने समने होते हैं तो दस भूम के और अगर आगे चले जाते हैं केल वन ятель लो कि तरफ तो अ सब में महरागों में हिंडोले आते हैं और देखो तले भी फूर ऊपर भी फूर और इसके बाद अपना महावन भी पुखराज की तरह बेलकुल ऐसे आया बस उसकी भूमे पांस हजार और हजार हो गई उसके तो यहां अदूवन में खड़े हैं तो महावन की सारी उपर की बाकी की सार भूमों का भी व्यू कितना और चज्जे वाली बाद जैसे के बताई अभी देदिने यह देखो मैं चज्जों की पिक्चर भी निकालती हूं यह देखिए इसी भूमदर भूम चज्जों की शोबा और बड़ों की चांदनी पे अपने चाय बच्चे भी आए हैं तो लगबख सुन्दर साथ जी शोबा हो रहा है हां जी और जब यह आप पूछ रहे थे ना वह चाय बच्चे पे हम खड़े थे है वह अपनी काल ना रहा है हां जी आज इसमें मतलों इस नहर पे जो हिंडोल की ताली पढ़ेगी वो दो तरफ से और तीन तरफ से और तीन तरफ की कॉर्मर्न मेल नहरorn बिल्कुल वो पांची भूम वाला सीर कोने वाले दो किदर वाले तीन और बीश के चार देली और नहर और केल की जमीन एक बराबर है मतलब कमर भर उची है यह वाली दो मंद्र की रॉंस यह नहर की रॉंस भी एक परावर है यहां के लवन में उतरना है तो अपने को तीन सुड़ी उतरने पड़ेगी तीन सुड़ी अपने पड़ेगी तीन सुड़ी को लगता अपना हो गया अभी जो नए नक्षण से आंटी बहुत जादा शोभा क्लियर हुई है जो अभी आपने पीछे दिखाया ना इससे सारी आसपास की और यह बट पीपल की चौंकी का जो कहां कहां भूमदर भूम वह भी बहुत अच करके सब नक्षे दिखाती हूं यह देखो यह बढ़ोवन का द्रिश्य है थोड़ी सी विशालता ले सकते हैं ना हिंडो ले यह देखो इन भूम तीन हाथ उचाई पर इतने बड़े हाथी होएंगी कि आप जूला जूल रहे उनकी सून आप तक पोछ रही होगी अतन तू मुझे हाथी बताया है युग अलश्माजी लिए चोटे भी होगे कि अभी अभी पैदा हुए है अगर हाथ के इसाब से भी लगाए तब एक सो तीन हाथ की जगात नीचे है यह है ना और बैठते वक्त तो भी नीचे आ जाते है ना जब बैठना होता तब नीचे जो चज देखे हम जूला जूला फिर यह वाले देखे हम पन जो चारो कोनों पर जो जल की स्टू जाते कोने से जस पहले वाला चारो कोनों के जस पहले वाला यू ले जसी यह कोना लेए तो कोने से यह वाला तो चारो तरव से ऐसा यह जो व्रिक्ष या ना इस व्रिक्ष के उपर ये चैबच्चा है तो जल का नूर मुशोभा चैबच्चे और ये वाला पिक्चर ये वाली कैसे पांच भूम के बाद बिलकुई खुला आस्मान अचा हां सुंदर साजी एक शोबा रह गई अभी वर्णन नहीं हुआ लेकिन फिर भी यहां से एक सीधा रस्ता जाता है जो दक्षिन नहर की और पोचाता है और ये नहर अपने को पोचाएगी पुखराज मताब उत्तर दिशा का बिलकुँ सेंटर पाइंट यहां से लेवे तो पच्चिसवा चबिसवा वर्ण इदर से लेवे तो दसवा पंदरवा क्योंकि दर साज ही ले लिए तो इदर से भी पच्चिसवा चबिसवा हास इदर से भी पच्चिसवा चबिसवा हास ठीक मद्दे से निकलो, दोनों तरफ रिक्षों के मेरा भी द्वार है, सुन्दर शोबा है, रिक्षों के भूम दर भूम छजे, तले रेती, उपर चंद्रवा, आपने बड़ोवन पाड किया, तीन सीड़ी चड़ कर यहाँ पर नहर की पाल पर आ गए, नहर से कैसी भी सीड है, यहाँ पर वन दो हिस्सों में कट रहा है, मदुवन महावन, उत्ते हिस्से में मदुवन महावन नहीं आए, तो यहाँ से आप चल रहे है, दो अधर पुखराजी रोस्प्या, यह वर्णन करेंगे अच्छे से, तो यहाँ पर अपने को एक दक्षिन तरफ की नहर भी जाती दिखाई दे लिए, जो अपने को पुखराज पुचाए, और यह शोगा, अपने एक पहले भी बनाया था, पर इसमें यह भूम दर भूम, दस भूम में आएंगी, और यह हिंडोला जब हम जूल रहे हैं, तो दाएं बाएं दस भूम के महल है, क्योंकि इनकी एक ही भूम में दस भूम समावे, इनकी भूम दर भूम दस भूम में, यह कितनी प्यारी बैठग होईगी, यह देखो, और चारा दिशाओं में कठेड़े हैं ना, कठेड़े, पुल की शोगा, सिंगासन कुरसियां, यहां की छोटे छोटे लगारे हैं तो इतने अच्छे लग हैं वहां कितने अच्छे लगेंगे, जल के पास जल, जैसी शोगा की कुरसियां होंगी, ट्रांस्पेरेंट, जल के पास है तो, फूलों के पास है तो, फूला जैसी शोगा की कुरसियां, यहां पर भी देखो कितनी सुन्दर बैठके यह अपने तीन तरह की दिखाई है ऐसे और देखों पीर किनार के लिक्ष ताड़ शोले व्रिक्ष का मिला्स इन डॉलस से उता हुआ कि तारवन के केल के मुलकी शोगा तले से लिकर चाननी तक यह बहुत सुन्दर बनी है इस किसमें यह क्लियर हो रहा है कि दो बंदिर के नीचे कैसे हैं इंडोले आगे और उपर से दस बोब से कैसे आ रहे हैं यह अभी दिखाए है अपने पास ऐसे पांच बिख्ष है इसकी चाननी पर भी पशुपक्षी बनाएं इस सामने जो केल बनाएगा और इन दोनों की चाननी जब मिलान करेगी केल के आगे आगे ना केल मूल के आगे केल बना गया इनकी ग्यार्वी चाननी इसकी छटी चाननी अगे एकल मिलान हो जाएगा ना उनकी ग्यार्वी चाननी पूरी मिली ना उधर भी ताडवन की चाननी और बढवन की वो चाननी सारी कठी मिल गई अधर आगे इस फिर फिर यह मदुवन यह भूम दर भूम अपने को बढवन से देख रहे हैं तो यह भूम दर भूम अपने को कठेड़े नजर आएंगे तुझे पांच ही व्रिक्ष है आप बढवन की उत्तर दिशा में तो बतेरी व्रिक्ष होएंगे ना बहुत सारी होंगे उत्तर दिशा में तो पूरव में पांच आ रहे हैं यम्ना जी तर्फ चाहरे है और गांच तरफ towers हाँ यह जो जने एडर जू जा रहे है इसमें इसati चारे तरफ के थोड़े थोड़े कट जाते हैं पुख्राज की उत्तर की घाटी और यह सब आने से थोड़ा-थोड़े कम हो जाते हैं चार हारे उसकी है चार हारे महावन की और यहां भी आप देखो के यह अपन पांच कहते हैं क्योंकि यह व्रिक्ष खेल में भी जवाब दे रहा है इधर से इस तोरे नक्षे से करते हैं मदुवन में भी और महावन में भी सवासो सवासो मंदिर का है तो देखा जाए पांच व्रिक्षों के अंदर चार संदी तो ही तो ही यह व्रिक्ष जैसे यह व्रिक्ष मदुवन में भी केलवन में भी ऐसे मदुवन वाला मदुवन में भी और महावन में भी और इनकी यह यमना जी के सामने 5 पुवे यमना जी की तरफ मदु वन के जो पांच विक्ष बड़े हैं उसकी लंबाई चौडाई क्या है वो इतना बताया निवा साथ वन की हद में देख लो यह देखो नक्षे से अपन देखेंगे तो साथ की हद में यह देखो है ना और इसकी बीची यह मदुवन लगी रहा है जैसी यह केल 2300 मंदिर का हो गया ऐसे मदुवन 2300 मंदिर का हो गया इधर महावन भी देखो आगे तक लेकी गए है और यह दक्षि तरह नहर जो भी अपन बात कर रहे थे नहर में लेगी लंबाई इसकी हाथ भी तो ताडवन यहीं तक ही ना बडवन तक तो 2302 नहीं लख रहे थे यहां पर नी दो सो बतीस तो यू चुड़ाई में लंबाई तो ऐसे हो चुड़ाई में लंबाई में तो दो जार तीन सो हो गई यहां तो यहां पर दो सो बतीस है लेकिन आगे तो पांसो में पूरा है यहां से बाकी तीन हारे दर से ओर आ गई ना तो फिर यह चुड़ाई में उदर 488 और फिर 232 था यहां 232 है लेकिन यहां से 500 यह देखो यहां से देखो तो दिदी दक्षिन की नहर के आये दाये बाई जो दिखाई है पुखराजी रोंस इसका मतलब पुखराजी रोंस जहीं से शुरू होती है बड़वन के साथ दक्षिन के नहर पास तो पाल है बस पाल पाल पुखराजी रोंस से दो है यहां पे न यह जो नहर आई है ना जो दक्षिन तरफाली नहर आई है पूरी शुबह ली आई है यम्ना जी की तरे इनमें जरूंस लिए इसमें पाल अर इसकी पाल एक लेवल पे है यानि जमीन से छे हाठ उची आपन इन की पाले देख है तो जमी से तीन सुड़ी उची है यहां पे पुखराजी रोज से पूरी अमना जी की तरह चोबा है और यह ऊपर तक खुली है पुखराज से अपन दर्शन कर सकते हैं तो जिए इसका मतलब पुखराजी रोज रही से शुरू ही ना जो बाव में जाके नहर जाती है होज कोसर में हम कहते है जाके नहर के दाएं बाएं मतलब पुखराज की संपूल शोबा को गेर क्या ती है पुखराज यहां पर भी आएगी तो अब क्योंकि दो पेड़ भी दिखा रख रखे है ना इस पाल पर यह दे रखी है यह नहर के जो आसपास की रौस है ना उसके अलावा ही है तो जमना जी की तरह बी तो नरेश भी आए जमना जी की तरह बी तो उसके इलावा हम गिनते ही है और इदर जो मदुवन महावन है वो इतने हिस्से तक ही रहेंगे पुखराजी रोज तक यहां जगे में उसकी छाया नहीं आएगी तभी आप चाननी सी यमना जी के तरह इसके दर्शन कर सकते हो पुखराजी रोज चल चब उतरब छाय करेंगे तो उपर उपर वन नहीं आया और बड़ा क्लियर है इसमें देखो पुखराजी रोज जैसले आप कहा रहें आजी जी वो दो मंदरों की इसमें वो भी चल रही हार दुसरा की इसका मतलब ये दक्षिन की नहर 200 में होगी आसपास उसो मंदर की उसकी नहर की तोटल 400 में नहर होगी 400-400 पॉर्ष पॉक्राजी रोंस होगी पॉखराजी रोंस में रिक्न से 3 चेड़ी नीचे होगी उससे पाल से जी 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 जैसा हो जैसे जार्ष पॉर्ष पॉर्ष रोंस तक्षिन की ये रोंस और पॉर्ष टीरीं से उसकी है यह ठीट यह बड़ा सही निकला मेरे दुमाग में हमेशा यह कोस्टन चलता था खतम तो हो एगी ने जब हम पूरव की जो हाथ जो हाथ 16 जरी का घाट उधर एंटर करते हैं चोल अपना टाइम हो गया हाँ जी परनाम जी परनाम जी परनाम जी झाल